आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में हमें दिया हुआ है कि in a TV picture tube electron are ejected from cathode with a negligible speed, यानी electron की इनिशियल वेलोसिटी क्या दे दी, जीरो दे दी। नेग्लिजिबल का मतलब है लगभग जीरो है। वो जो है उसकी फाइनल वेलोसिटी दे रखी है five into ten to power six metre per second, और जो डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है वो वन सेंटीमीटर का डिस्टेंस ट्रेवल कर दिया। तो ये स्पीड, ये डिस्टेंस दे दिया, इनिशियल वेलोसिटी है, ये फाइनल वेलोसिटी, इतना इन्फॉर्मेशन मिल गया। पूछ रहा है what is the constant force exerted on the electron, तो force Newton laws of motion से भी हम निकाल सकते हैं। तो अब भी हम सबसे पहले एक्सेलरेशन फाइंड आउट करेंगे, क्योंकि क्योंकि मास ऑफ electron पता है, एक्सेलरेशन फाइंड आउट करना है। एक्सेलरेशन हम इक्वेशन ऑफ मोशन से फाइंड कर सकते हैं। तो s is equal to क्या होता है, U T plus half A T square. But यहाँ हमें टाइम नहीं पता है तो इस सेकेंड इक्वेशन ऑफ मोशन से हम कैलकुलेट नहीं कर सकते। Third equation of motion apply करेंगे तो वो होगा हमारे पास v square minus u square is equal to two A S. Final velocity पता है, इनिशियल वेलोसिटी हमारे पास जीरो है, तो फाइनल वेलोसिटी क्या है, five into ten to power six, five into ten to power six whole square minus initial velocity थी जीरो नेग्लिजिबल, टू एक्सेलरेशन हमें निकालना है, एस दिया है वन सेंटीमीटर, वन सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो आ जाएगा one into ten to power minus two means ten to power minus two, इतना मीटर आ जाएगा। इसको हम सॉल्व कर लेंगे तो a is equal to five, five ज़ा twenty five into ten to power six plus six twelve divided by two into ten to power minus two, ये आ जाएगा ट्वेंटी फाइव डिवाइडेड बाई टू आ जाएगा टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा four, twelve point five into ten to power fourteen आ जाएगा। इतना मीटर पर सेकेंड स्क्वायर आ गया। अब F क्या होता है, F हमारे पास जो होता है वो होता है F is equal to mass into acceleration. अब मास ऑफ electron हमको पता है nine point one into ten to power minus thirty one. Acceleration क्या हमें पता है twelve point five into ten to power fourteen. इस वैल्यूज़ को सब्सटीट्यूट करेंगे, सब्सटीट्यूट कर चुके हैं, अब इसको मल्टीप्लाई करेंगे nine point one into twelve point five.
तो हमारे पास 9.1 point one into twelve point five ये आ जाएगा 113.75 113.75 into हमारे पास आएगा 10 to the power minus thirty one और प्लस फोर्टीन। तो थर्टी वन माइनस फोर्टीन हो जाएगा around thirty one minus fourteen is give you seventeen means ten to power minus seventeen. तो ये हमारे पास आ गया। तो ये जो वैल्यू आएगी, इसको साइंटिफिक नोटेशन में लिखेंगे तो क्या लिख लेंगे, n into ten to the power n. तो इस नोटेशन में लिखेंगे तो ये वैल्यू जो हमारे पास आ जाएगी one point one into ten to the power minus दो लेफ्ट गए हैं तो दो प्लस टू हो जाएगा ten to power minus seventeen plus two ten to power minus fifteen. तो ये जो आ गया इतना न्यूटन का फोर्स आ गया हमारे पास, इतने न्यूटन का फोर्स आ गया। तो थोड़ा गौर से देखें तो हम ये बता सकते हैं कि ये जो फोर्स है बहुत ही कम फोर्स है, ten to power minus fifteen means बहुत ही कम फोर्स आया हुआ है ये यहाँ पे, यदि इसका मैग्नीट्यूड देखें तो। और वेलोसिटी देखिए उसी हिसाब से वेलोसिटी क्या है, बहुत ही ज़्यादा है। एक्सेलरेशन क्या है, टेन टू पावर फोर्टीन के रेंज में है, बट फोर्स हमारे किसमें आया, किस रेंज में आया, ten to power minus fifteen के रेंज में आया। क्यों आया, क्यों? क्योंकि मास जो था वो बहुत ही लेस मास था, तो ये बहुत ही नेग्लिजिबल फोर्स है। तो हम आगे यदि इलेक्ट्रॉन के बारे में कुछ स्टडी करेंगे तो हम ये पाएंगे कि न्यूटन लॉज ऑफ मोशन जो है वो इलेक्ट्रॉन्स बहुत कम मास के लिए एप्लीकेबल नहीं है। तो अभी खैर अभी के लिए हमारा जो फोर्स आया है वो 1.1 point one into ten to power minus fifteen newton.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।